Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए वो टॉपिक लेके आया हूँ, वो ये है कि मैं आपको बताऊंगा कि ये बीटल का सेट है B11 या C11 भी हम इसको कह सकते हैं। ये सेम ही मतलब सर्किट प्लेट दोनों में सेम ही सर्किट प्लेट लगी हुई है। इस पर क्या फॉल्ट आ रहा है कि dial tone है जो, वो dial tone नहीं है। जैसे ही हम इसको लगा रहे हैं तो सेट जो है वो अंगेज हो जा रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स, रिपेयरिंग करके मैं आपको बताता हूँ। अगर कोई dial tone नहीं है, अगर B11 या C11 dead है तो उसको हम कैसे रिपेयर करेंगे। तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो, लेकिन उससे पहले आप मेरे आप इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिए। Thank you very much. Friends, पहले इसमें जो स्क्रूज़ लगे हुए हैं, ये वो स्क्रूज़ लगे हुए हैं, चार स्क्रूज़, दो इधर हैं और दो इधर हैं, ये इधर हैं। जो स्क्रू ड्राइवर की मदद से आप पहले इनके जो स्क्रूज़ हैं ये खोल लीजिए, और जो आपने लाइन कार्ड, इधर लाइन कार्ड लगी होती है, लाइन कार्ड भी आप पहले उतार लीजिए। फ्रेंड्स, हम पहले जिस तरह मैंने आपको बताया इसके नट खोल लेंगे हम ये। उसके बाद हम देखेंगे अंदर जाए कि छोटी सी प्लेट लगाई हुई है कंपनी ने। तो इस प्लेट में क्या है कि लॉक सिस्टम है, अंदर प्लेट के कोई भी जो है वो स्क्रू वगैरह नहीं लगा हुआ है। हम अब क्या करना है आपको बड़े आराम से, जो इधर है इसका लॉक है, ये लॉक नहीं टूटना चाहिए, और इधर इसका लॉक है, ये लॉक नहीं टूटना चाहिए। उसके लिए आपको क्या करना है, पहले आपका इसको खोलने के लिए आपका जो जैक है, पहले आप इस जैक को इस तरह ऊपर निकाल ऊपर कर लीजिए। बाकी देखिए इसमें कोई भी कंपनी ने नट नहीं लगाया, सिर्फ दो लाख लगाए हैं, एक लाख जे लगाया हुआ और एक, एक लाख जे लगाया हुआ है। फ्रेंड्स, आप साथ में ही आप मेरी इस वीडियो को सब्सक्राइब और लाइक भी कर दीजिए। आपने बहुत ही आराम से इस लॉक को इस तरह प्रेस करेंगे, जहाँ से फिगर के प्रेस करेंगे, इस तरह प्रेस करेंगे तो ये प्लेट निकल आएगी। उसके बाद आपने इसको इधर करना है, इस तरह करना है। ये वाला जैक है, इसको भी आप इस तरह निकाल लीजिए। ये जो इसका सर्किट बोर्ड है ये सारा निकल आया है बाहर, जिस तरह हम देख रहे हैं ये इसका सर्किट बोर्ड है।
चलो। फ्रेंड, इस केस में आपको क्या करना है, सबसे पहले इसमें क्या है कि जब पीछे से लाइटनिंग होती है या मतलब कहीं शॉर्ट सर्किट होता है, पीछे से एक्सेस सप्लाई जाती है जाती है तो उस केस में क्या होता है फ्रेंड्स, ये जो लिखा हुआ है यहाँ पे बी आर वन, थोड़ा कैमरा मैं अपने फ्रेंड को कहूँगा कैमरा नीचे करिए, ये बी आर वन लिखा हुआ है। इसमें इसमें क्या होता है, 90% केस में क्या होता है, ये जो लगा होता है जिस जीनियर डायोड होता है एक ना, ये डायोड हो है, जब पीछे से ज़्यादा सप्लाई आती है तो ये शॉर्ट हो जाता है। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि इसमें इस केस में अगर नई dial tone नहीं है या अंगेज हो रहा है फ़ोन, उसमें क्या करना है, सबसे आपको पहले बी आर वन चेक करना है मल्टीमीटर की सहायता से। जिस तरह ये मल्टीमीटर है, हम ये बी आर वन हम चेक करते हैं। अगर ये बीप करेगा, जिस तरह ये बीप कर रहा है, ये बीप नहीं करना चाहिए। अगर ये बीप करेगा तो इसका मतलब ये शॉर्ट है। ये देखिए फ्रेंड, ये बीप कर रहा है बी आर वन, ये बीप नहीं करना चाहिए था। इसका मतलब ये जो बी आर वन है, ये बी आर वन ये जो है शॉर्ट है। अब इस केस में हम क्या करेंगे कि जा अगर तो आप कोई रिपेयरिंग वाला मेरे ये फ्रेंड वीडियो देख रहा है तो वो तो सोल्डरिंग आयरन की मदद से वो क्या करे कि इसको ओपन कर दे बी आर वन को, तो ये जो प्लेट है, सर्किट बोर्ड है, ओके हो जाएगा। अगर कोई घर में देख रहा है, वो घर में कोई रिपेयर करना चाहता है, उसको क्या करना है, सिंपली क्या करे वो ये जो कटर लेके या कुछ भी लेके तो इसको जहाँ से काट दे, जहाँ से ब्रेक कर दे, कटर की की सहायता से इसको ब्रेक कर दे, ये इधर से काट देगा वो कटर के ही की सहायता से। तो उसके बाद ये देखेगा कि ये सेट है जो ओके हो गया है। फिर भी मेरे कोई फ्रेंड सोच रहे होंगे कि अगर कोई ये पार्ट है तो अगर वो हमने प्लेट में से उतार ही दिया तो फिर भी ये मतलब सेट कैसे चलेगा। ऐसा कुछ नहीं है, ये सिर्फ प्रोटेक्शन के लिए लगाया हुआ है। मतलब क्या है कि अगर इसका क्या काम है कि अगर पीछे से ज़्यादा वोल्टेज आ रही है तो जैसे शॉर्ट कर देगा, आपस में शॉर्ट हो जाएगी इसकी बहुत जो एंड्स हैं, तो ये आगे सप्लाई नी प्लेट में ट्रांसफ़र नहीं होने देगा। अगर घर में रिपेयर करें हैं तो उस केस में क्या करना है, ये बी आर वन कटर से काट लेना है। अगर कोई मेरा रिपेयरिंग वाला फ्रेंड देख रहा है तो उसको क्या करना है, इसको ओपन कर देना है बी आर वन को सोल्डरिंग आयरन की मदद से। जिस तरह मैं ये अभी ये बी आर वन ओपन करने लगा हूँ। मैंने फ्रेंड इसको अब मैंने ओपन कर दिया, आपने भी इसको ओपन कर देना इस तरह। तो अब मैंने ये लाइन कार्ड लगा लिया है, तो अब इसमें जो dial tone है, अब dial tone पूरी आ चुकी है। जब मैं आपको सुनाता भी हूँ इसकी dial tone, पता नहीं माइक पकड़ा पकड़ेगी या नहीं पकड़ेगी।
फ्रेंड्स, होप करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो please do subscribe and like my channel. बाकी ये इसको जो बंद करने का प्रोसेस है, बंद करने के लिए आपने क्या करना है, इसका जो की पैड है, की पैड की पोजीशनिंग वैसे ही आपने करनी है जिस तरह आपने मतलब खोला था, इस तरह पोजीशनिंग करके की पैड इसका। तो उसके बाद रिंगर वगैरह अपनी जगह में इंटरेक्ट कर लीजिए, पहले मतलब लीड निकाल लीजिए। मतलब जब आपने खोला है पूरा आपने देखना है कि खोला आपने इसको ओपन किस तरह किया हुआ है, जिस तरह आपने इसकी लाइन कार्ड जहाँ पे लगाई थी। बाकी इसका नीचे ऐसे एडजस्ट करके पहले आप इसको इस साइड में इधर से कीजिए, इधर से। फ्रेंड्स, जिस तरह मैंने इसको खोला था, आप थोड़ा ध्यान रखना है कि जिस तरह आप इसको खोलेंगे, खोलते वक्त आपने ध्यान रखना है कौन से जैक की क्या पोजीशनिंग है, तो फिर बाद में वैसे ही आपको बंद करना है। फ्रेंड्स, होप करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। जो मैंने फॉल्ट आपको बताया, जो कम्प्लीटली आपको समझ लग गया कि इस, अगर आपका फ़ोन डेड है या अंगेज टोन आ रही है तो क्या करना है। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो please do subscribe and like my channel. Thank you very much.